इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी ओस्टावर एक mg टैबलेट का इस्तेमाल HIV संक्रमन और chronic hepatitis B virus यानी की HBV संक्रमन के इलाज के लिए किया जाता है यह मानव कोशिकाओं में virus के गुनन को रोकता है यह virus को नए virus पैदा करने से रोकता है और आपके संक्रमन को साफ करता है और एक mg टैबलेट HIV या AIDS का इलाज नहीं है और केवल आपके शरीर में HIV की मात्रा को कम करने में मदद करता ह यह HIV से संबंधित जटिलताओं के आपके जोखिम को कम करने में मदद करता है और आपके जीवंकाल में सुधार करता है यह अन्या HIV दवाओं के सयोजन में निर्धारित है आपका डॉक्टर आपके लिए सबसे अच्छी दवाओं की सिफारिश करेगा और आपके लिए आव भावशीलता बहुत बढ़ जाती है और HIV के प्रतिरोधी बनने की संभावना कम हो जाती है। यह महत्वपूर्ण है कि खुराक न छोड़ें और उन्हें तब तक लेते रहें जब तक कि आपका डॉक्टर आपको यह न बताए कि इसे रोकना सुरक्षित है। इस दवा के सामा दुषप्रभावों में सिर्दर्द, मतली, उल्टी, पेट दर्द, ठकान, दस्त और दाने शामिल हैं। यह आमतोर पर गंभीर नहीं होते हैं, लेकिन अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या यह आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं जाते हैं। शायद ही कभी कुछ लो या किद्नी की बीमारी है। इसका उप्योग करते समय आपको अपने रक्त की मात्रा और यक्रत के कारे की जांच के लिए नियमित रक्त परीक्षन की आवश्यक्ता हो सकती है। शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे आपके लीव के खराब होने का खत्रा बढ़ सकता है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली माताओं को इस दवा का उप्योग करने से पहले अपने चिकित सक्से परामर्श करना चाहिए। यदि आप HIV पॉजिटिव हैं तो असुरक्षित यौन संबंध न बनाएं या रेजा या तूथब्रश जैसी व्यक्तिगत वस्तूओं क साजहा न करें। सेक्स के दौरान HIV संचरन को रोकने के लिए कॉंडोम जैसे सुरक्षित तरीकों के बारे में अपने डॉक्टर से बात करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।